नमस्कार। जितिया व्रत माताएँ अपनी संतान की लंबी उम्र के लिए रखती हैं। यह एक निर्जला व्रत है। इसे आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को रखा जाता है। जितिया व्रत की पाँच कथाएँ सुनते हैं। जितिया व्रत की पहली कथा। जीमूत वाहन गंधर्वों के राजकुमार थे। वे बहुत ही परोपकारी और उदार थे। उनके पिताजी ने वृद्धावस्था में वानप्रस्थ आश्रम में जाते समय उन्हें राज सिंहासन सौंप दिया, परंतु उनका मन राजपाट में नहीं लगता था। तो उन्होंने राज्य का भार अपने भाइयों पर दे दिया और स्वयं वन में पिताजी की सेवा करने के लिए चले गए। वहीं पर उनका मलयवती नामक राजकन्या से विवाह हुआ। एक दिन जब जंगल में घूमते समय वे काफ़ी आगे चले गए, तब उन्हें एक बूढ़ी महिला विलाप करते हुए दिखाई दी। उन्होंने उनसे पूछा तो उस महिला ने बताया, मैं नागवंशी स्त्री हूँ और मेरा एक ही पुत्र है। पक्षीराज गरुड़ के सामने नागों ने उन्हें प्रतिदिन खाने के लिए एक नाग सौंपने की प्रतिज्ञा की थी। आज मेरे पुत्र शंखचूड़ की बलि का दिन है। जीमूत वाहन ने उस वृद्ध महिला को आश्वस्त किया और कहा, डरिए मत, मैं आपके पुत्र के प्राणों की रक्षा करूँगा। आज उसकी जगह पर मैं स्वयं खुद को लाल कपड़े में ढककर उस वधशिला पर लेट जाऊँगा। ऐसा कहकर उन्होंने उसके पुत्र शंखचूड़ के हाथ से लाल कपड़ा ले लिया और स्वयं उसकी जगह बलि देने की जगह पर जाकर लेट गए। समय पर गरुड़ जी आए और लाल कपड़े में ढके हुए जीमूत वाहन को अपने पंजों में उन्होंने दबोच लिया और पहाड़ के शिखर पर चले गए। अब आह नहीं निकली तो वे गरुड़ जी बड़े आश्चर्य में पड़े हुए थे। उन्होंने जीमूत वाहन से उनका परिचय पूछा। जीमूत वाहन ने सारी बात बताई। गरुड़ जी उनकी बहादुरी और दूसरे की प्राण रक्षा करने के लिए अपना बलिदान देने की हिम्मत से बहुत ज़्यादा प्रवाहित, प्रभावित हुए। खुश होकर गरुड़ जी ने उन्हें जीवन वरदान दिया और कहा, नागों की बलि नहीं लूँगा अब आगे से। और ऐसा वर दे दिया कि अब मैं नागों की बलि नहीं लूँगा। इस प्रकार जीमूत वाहन के अदम्य साहस से नाग जाति की रक्षा हुई और तब से पुत्र की सुरक्षा हेतु जीमूत वाहन की पूजा शुरू हुई। आश्विन कृष्ण अष्टमी के दिन प्रदोष काल में पुत्रवती महिलाएँ जीमूत वाहन जी की पूजा करती हैं। कैलाश पर्वत पर भगवान शंकर माता पार्वती को कथा सुनाते हुए कहते हैं कि आश्विन कृष्ण अष्टमी के दिन उपवास रखकर जो स्त्रियाँ इस पूजा को करती हैं और कथा सुनने के बाद दक्षिणा प्रदान करती हैं, वे अपने पुत्रों का पूर्ण सुख प्राप्त करती हैं और व्रत का पारण दूसरे दिन अष्टमी तिथि की समाप्ति पर किया जाता है।
यह व्रत अपने नाम के अनुसार ही फल देने वाला है। जिउतिया व्रत की दूसरी कथा। नर्मदा नदी के पास कंचनवटी नाम का एक नगर था। वहाँ के राजा का नाम मलाय केतु था। उसी नदी के पश्चिम की ओर बालूहटा नाम की एक मरुभूमि थी। वहाँ पर एक बहुत बड़ा पेड़ था जिस पर एक चील रहती थी और उसी पेड़ के नीचे एक सियारिन भी रहती थी। चील और सियारिन दोनों ही पक्की दोस्त थी। एक दिन कुछ महिलाओं को जितिया व्रत करते देखकर चील और सियारिन ने सोचा कि हम भी यह व्रत करेंगे, ऐसा संकल्प किया। और दोनों ही भगवान श्री जीमूत वाहन की पूजा और व्रत करने का संकल्प ले लिया। जिस दिन दोनों को व्रत रखना था, उसी दिन शहर के एक बड़े व्यापारी की मृत्यु हुई। दाह संस्कार उसी मरुभूमि पर हुआ। यह सब देखकर सियारिन को भूख लगने लगी और वह खुद को रोक नहीं पाई, जिससे उसका व्रत टूट गया। परंतु चील ने खुद पर संयम रखा और पूरे नियम और विधि विधान से व्रत को पूरा किया। अगले दिन व्रत का पारण भी किया। तो इस व्रत के प्रभाव से अगले जन्म में दोनों सहेलियों ने पुत्री के रूप में एक ब्राह्मण परिवार में जन्म लिया। चील की बड़ी बहन चील बनी बड़ी बहन और सियारिन छोटी बहन बनी। बड़ी बहन का नाम शीलावती रखा गया और उसकी शादी बुद्धि सेन के साथ हुई। छोटी बहन का नाम कपूरावती रखा गया और उसकी शादी उसी शहर के राजा मलय केतु से हुई। छोटी बहन कपूरावती कंचनवटी की रानी बन गई। कंचनवटी नगर का नाम है। अब भगवान जीमूत वाहन के आशीर्वाद से बड़ी बहन शीलावती को सात पुत्र प्राप्त हुए, लेकिन कपूरावती के बच्चे जन्म लेते ही खत्म हो जाते थे, यानी मृत्यु को प्राप्त हो जाते थे। कुछ सालों बाद शीलावती के सातों पुत्र बड़े हो गए और राजा के दरबार में काम करने लगे। उन्हें देखकर कपूरावती के मन में ईर्ष्या और जलन की भावना उत्पन्न होने लगी। इस भावना से कपूरावती ने राजा से कहकर शीलावती के सारे बच्चों को सर कटवा दिया और उन सातों सिरों को बर्तन में डालकर ढक दिया और शीलावती के पास भिजवा दिया। यह सब देखकर भगवान जीमूत वाहन ने मिट्टी की सहायता सहायता से सातों भाइयों के सर बनाए और सभी सिरों को धड़ से जोड़ दिया और उन पर अमृत छिड़क दिया, जिससे वे सातों भाई फिर से ज़िंदा हो गए और अपने घर लौट आए। रानी ने जो कटे हुए सर भिजवाए थे, वे सभी के सभी फूल बन गए। कपूरावती ये जानने को बहुत उत्सुक थी, लेकिन जब उसे पता चला कि उस, वो अपनी बड़ी बहन के घर गई और वहाँ सभी को ज़िंदा देखकर आश्चर्य में पड़ गई।
फिर उसने अपनी बड़ी बहन से सारी बात बताई और अपनी गलती का पछतावा किया। भगवान जीमूत वाहन की कृपा से बड़ी बहन को पूर्व जन्म की सारी बात याद आ गई और वह अपनी छोटी बहन को उसी पेड़ के नीचे लाकर उसने सारी बातें बताई, जिससे कपूरावती फिर बेहोश हुई और मर गई। जब राजा तक इस बात की सूचना मिली तो उन्होंने उसी पेड़ के नीचे कपूरावती का दाह संस्कार कर दिया। अब जितिया व्रत की तीसरी कथा सुनते हैं। दो बहनें थीं, जिनका नाम था चूलिया और सियारन। चूलिया बेहद मेहनती थी और गरीब भी थी। वो मजदूरी करके अपने बच्चों को पालती थी। लेकिन सियरिया गलत आचरण वाली थी और हमेशा खुश खुश रहती थी और मौत से रहती थी और चूलिया से जलती भी थी। हर वक्त सियरिया यह सोचती थी कि चूलिया इतनी खुश कैसे रहती है। इस तरह उसने उसे सताने का बहुत प्रयास किया और कई बार वो चूलिया के बच्चों को खत्म करने की कोशिश भी करती थी। किंतु चूलिया की तपस्या और व्रत के कारण उसके बच्चे हमेशा सुरक्षित हो जाते थे। एक दिन सियरिया चूलिया के सभी बच्चों को लेकर जंगल में गई और वहाँ जंगल में लकड़ी को चुनते चुनते जब बच्चे थक गए तो सो गए। बच्चों को सोते देखकर उसने सभी बच्चों का सर काट दिया और टोकरी टोकरी में रखकर वापस घर आ गई और चूलिया को वो टोकरी दे दी और कहा कि दीदी, मैं जंगल से आपके लिए नारियल लाई हूँ, बच्चों को खिला देना। चूलिया ने उस टोकरी को देखा नहीं और किनारे रख दिया और अपने बच्चों का इंतज़ार करने लगी। जब रात हो गई, बच्चे वापस नहीं आए तो वो बहुत परेशान हो गई और रोने लगी। उसकी करुण भरी आवाज़ सुनकर, रोती हुई आवाज़ सुनकर शंकर पार्वती जी से रहा नहीं गया। उन्होंने महादेव जी से कहा, माता पार्वती ने कि हे प्रभु, कोई बहुत रो रहा है, उसके रोने में बहुत दुख है, मुझसे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, हमें देखना चाहिए कि कौन रो रहा है। तब महादेव जी ने कहा कि यह मृत्यु लोक है, मृत्यु लोक है, यहाँ पर सभी बातें साधारण सी हैं। परंतु पार्वती जी के कहने से महादेव जी गए और चूलिया के पास जाकर उन्होंने रोने का कारण पूछा। प्रभु के पूछने पर उसने अपने रोने का कारण बताया। तब भगवान ने देखा कि चूलिया के बच्चे जंगल में मृत अवस्था में हैं। पार्वती जी ने उनसे अनुरोध किया कि बच्चों को पुनर्जीवित कर दें। बच्चे नींद से उठकर मौसी को ढूंढ रहे थे, किंतु मौसी वहां नहीं थी। बच्चे डरकर घर आ गए और मौसी के सारे काम माँ के सामने बता दिए। यह सब सुनकर चूलिया सियरिया के पास जाकर लड़ने लगी कि तुम मेरे बच्चों को जंगल में क्यों छोड़ आई। दोनों बहनों में लड़ाई हो गई, जो कई दिन चलती रही।
जिसके बाद दोनों ने इस घटना को जंगल में एक तपस्वी को ये घटना सुनाई। घटना को सुनने के बाद तपस्वी ने दोनों को कहा कि तुम दोनों पास में खेल रहे बच्चों को पकड़कर घसीटते हुए मेरे पास लाओ। उसके बाद मैं सोचूँगा। चूलिया बच्चों की माँ थी, उससे बच्चों की पीड़ा नहीं देखी जा सकी। उसने महात्मा के बातों का पालन नहीं किया, लेकिन सियरिया दौड़ती हुई गई और खेलते हुए बच्चों को बाल से पकड़कर खींच कर लाई। जिसके बाद तपस्वी ने सियरिया को यह श्राप दिया कि वो हर जन्म में इसी तरह दुखी रहेगी और जलती रहेगी और दुखी होती रहेगी। जो महिला किसी भी बच्चे की पीड़ा और माँ की ममता को नहीं जानती, वह जीवन भर धरती पर दुख भोगने के अलावा कुछ नहीं कर सकती और कुछ नहीं कर पाएगी। जिउतिया व्रत की चौथी कथा। दो बहनें थीं, एक का नाम था सुखिया और दूसरी का नाम था दुखिया। दोनों के भाग्य भी नाम के ही जैसे थे। दुखिया बहुत गरीब थी और बहुत ही दुखी रहती थी, लेकिन सुखिया बहुत अमीर थी और हमेशा खुश और सुखी रहती थी। दोनों एक ही गाँव में रहती थी। दुखिया सुखिया के घर में काम करती थी, साफ़ सफ़ाई भी करती थी, खाना भी बनाती थी और जब जो भी खाना बच जाता था वही खाना सुखिया दुखिया को देती थी, वो अपने बच्चों को देती थी और उसी से उसका घर परिवार चलता था। धीरे धीरे समय बीतता गया। सुखिया को दो लड़के थे और दुखिया को भी दो ही लड़के थे। जब जिउतिया का व्रत आया तो दोनों बहनों ने जिउतिया का व्रत रखा। दुखिया सुखिया के यहाँ काम करती थी तो व्रत के दिन दुखिया ने सुखिया के घर में चावल फटका तो चावल को यानी साफ़ किया तो जो बचा हुआ हिस्सा निकला वह उसने अपने लिए रख लिया और साफ़ साफ़ चावल सुखिया को दे दिया। फिर उसने साग को चुना। साग को चुनना मतलब पत्तियों को डंठल से अलग कर दिया। अच्छा वाला साग उसने सुखिया को दे दिया और जो डंठल वगैरह बची थी वो उसने अपने लिए रख ली। दुखिया घर के घर, सुखिया के घर का सारा खाना वाना बनाकर फिर अपने घर गई। वह वही चावल का बचा हुआ हिस्सा और साग की डंठल लेकर गई थी। उसने घर पर वही चीज़ें बनाई और खाना खाया, बच्चों को खिलाया अपने और उसके बाद दुखिया सोने चली गई। जब रात आधी हुई तो एक बूढ़ी औरत ने उसके घर पर दरवाज़ा खटखटाया, खटखट खटखट। दुखिया ने पूछा, कौन है? तब बूढ़ी महिला बोली, बेटा हम हैं। दुखिया ने दरवाज़ा खोला और पूछा, अम्मा, आपको क्या चाहिए? इतनी रात में क्यों आई हो? बूढ़ी महिला बोली, बिटिया, मुझे बड़ी भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। दुखिया उन्हें अंदर ले आई और बोली, हम बहुत गरीब हैं माँ। आज मैंने ये खुर्दी का चावल बनाया है और साग की डंठल बनाई है, आप खा लेंगी? बूढ़ी महिला कही हाँ बेटा, क्यों नहीं खाएँगे, मुझे बड़ी भूख लगी है। तो दुखिया ने अंदर जाकर खाना लाया और बूढ़ी माँ को खाने के लिए दे दिया। बूढ़ी माँ खाना खाने के बाद बोली, बिटिया, मुझे कुछ दिखाई नहीं देता रात में अच्छे से तो मैं घर कैसे वापस जाऊँ?
तो दुखिया ने कहा, बूढ़ी अम्मा, परेशान मत हो, आप यहीं पर सो जाइए, सुबह अपने घर चली जाइएगा। तो बूढ़ी दुखिया के घर में ही सो गई। थोड़ी देर बाद जब उनकी नींद खुली तो उन्होंने कहा, बिटिया, मुझे दीर्घ शंका जाना है, कहाँ जाऊँ? दुखिया नींद में थी। उसने कहा, मेरे घर में बाथरूम नहीं है, आप वहीं कोने में कर लीजिए। बूढ़ी ने पूछा, बेटा, ए बिटिया, भड़भड़ करें कि छरछर करें? दुखिया नींद में थी, बोली माता जी भड़भड़ ही कर दो, सुबह मैं साफ़ में कर दूँगी। थोड़ी देर बाद बूढ़ी ने फिर पूछा, बिटिया, मैं अपने हाथ कहाँ साफ़ करूँ? दुखिया बोली, मेरे सर में ही अपने हाथ को साफ़ कर लीजिए। सुबह हुई तो दुखिया को ये सब सपने की जैसा लगा। उसने सोचा, सोते समय मुझे कोई ज़रूर सपना आया होगा। फिर वो नदी में नहाने के लिए चली गई। जब वो नदी में नहाने के लिए गई, अपने बालों को उसने धुला तो उसके बालों में से होके जो पानी गया वो सोने जैसा पानी था। आसपास की जो भी और भी महिलाएँ वहाँ नहा रही थी और उसके पास थी खड़ी, वो ये देख के चकित हो गई और बोली, तुम्हारे बालों से ते सोने का पानी गिर रहा है, क्या बात है? तो उसे सारी बात रात की याद आ गई। वो जल्दी जल्दी से फिर घर को गई। उसने सोचा, सारा घर गंदा होगा, पहले उसे मैं साफ़ कर लेती हूँ। जब वो घर आई तो देखी घर में हर जगह सोना बिखरा पड़ा है। यह देखकर दुखिया बहुत खुश हो गई और उसने सोचा, जीमूत वाहन बाबा की कृपा है, जो माता का रूप धारण करके मेरे घर आए और मुझे बहुत सारा आशीर्वाद दिया। इस तरह दुखिया अमीर हो गई और अब उसने सुखिया के घर जाके काम करना बंद कर दिया। दुखिया जब अपना व्रत पूरा की तो अपने बेटे से कहा उसने कि जाओ, मौसी के घर से तराजू ले आओ, देखते हैं ये सोना कितना है। बेटा बड़ा खुशी खुशी मौसी के घर गया और बोला, मौसी तराजू दे दो। सुखिया ने कहा, बेटा तराजू क्या करेगा, क्या नापना है? बच्चा बोला, माँ मेरे घर पर, मौसी माँ मेरे घर पे बहुत सारा सोना है, उसी को मम्मी नापेगी। सुखिया हंसने लगी और बोली, खाने के लिए तो तुम्हारे यहाँ कुछ है नहीं, सोना नापोगे, मुझसे मज़ाक करते हो? बच्चा बोला, नहीं मौसी, झूठ नहीं बोल रहा हूँ। सुखिया सोचने लगी कि जब तराजू मांगा है तो ज़रूर कुछ तो तोलेगा ही। उसने तराजू के पीछे गोंद लगा दिया। जब वो तराजू सोने पर उसने तोला तो कुछ सोने का टुकड़ा जो था, बूंद उसके जो गोंद लगा हुआ था उसमें चिपक गया। बच्चा जब तराजू लौटाने के लिए सुखिया के घर गया तो सुखिया ने उसको उलट पुलट कर देखा। उसने देखा तराजू में सोना लगा है। अब सुखिया ने सोचा कि ज़रूर कुछ बात है। उसने सोचा कि दुखिया कई दिन से मेरे पास काम के लिए भी नहीं आ रही है। सुखिया घर जाकर उससे मिलने गई तो सुखिया ने पूछा कि तुम्हारे पास ये सब कैसे आया?
तब दुखिया ने उसको रात की सारी कहानी अपनी बड़ी बहन को बताई, अपनी सुखिया बहन को बताई। दुखिया का मन सच्चा था तो उसने सब कुछ सही सही बता दिया। अब सुखिया के मन में भी लालच आ गया। उसने सोचा, दुखिया के पास तो हमसे भी ज़्यादा पैसा आ गया। अब अगले जीवतिया पे मैं भी इसी तरह चावल बनाऊँगी और साग की डंठल बनाऊँगी और मेरे पास भी बहुत सारा धन आ जाएगा। अब अगले साल जीवतिया के दिन दोनों बहनों ने व्रत रखा। सुखिया के पास हर तरह का सुख था, सब सामग्री थी, लेकिन फिर भी उसने जो चावल फटक कर अच्छा चावल उसने फेंक दिया और जो बचा बचा था उसको अपने पास रख लिया। इसी तरह साग से भी पत्तियाँ निकाल दी और डंठल डंठल रखकर वही पकाया। अब खाना पीना खा के पूजा वूजा किया, फिर सोने चली गई। आधी रात में उसके घर में भी वही बूढ़ी महिला आई। उसने दरवाज़ा खटखटाया और सुखिया उसका इंतज़ार कर रही थी तो तुरंत दरवाज़ा खोला और बूढ़ी माँ को अंदर ले गई। बूढ़ी माँ बोली, बिटिया बड़ी भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। तो सुखिया ने कहा, मैंने ये चावल और डंठल का साग बनाया है। बूढ़ी बोलती है, ठीक है बिटिया, दे दो, यही खा लूँगी। उसने खा लिया। अब बूढ़ी ने कहा, बिटिया दिखाई नहीं देता सही से, रात को घर न जा पाऊँगी। तो सुखिया ने कहा, कोई बात नहीं, आप यहीं सो जाओ। फिर उसी तरह इसके यहाँ भी हुआ। बूढ़ी ने रात को कहा, बेटा मुझे दीर्घ शंका जाना है, कहाँ करूँ? सुखिया बोली, वहीं कोने में कर लीजिएगा। बुढ़िया ने, माता ने कहा कि भड़बड़ करूँ कि छरछर करूँ। उस समय सुखिया को याद ही नहीं आया कि दुखिया ने क्या बताया था। उसने कहा, माँ छरछर कर दीजिए। बूढ़ी माँ बोली, बिटिया अपने हाथ कहाँ साफ करूँ? सुखिया ने भी उसी तरह कहा जो दुखिया ने उसे बताया था। उसने कहा, मेरे सर में साफ कर दीजिए। बूढ़ी महिला ने अपने हाथ सुखिया के सर में साफ कर लिए। जब सुखिया सुबह सो कर उठी तो पूरा घर गंदगी से भरा हुआ था और सभी ओर गंदगी ही गंदगी थी। यह सब देखकर दुखी सुखिया बहुत दुखी हुई और उसे बहुत गुस्सा आया। वह अपनी बहन दुखिया को बोली कि तुमने मुझसे झूठ कहा, मेरा पूरा घर गंदा हो गया। दुखिया बोली कि तुमने क्या कहा था, भड़भड़ या छरछर? सुखिया बोली, मैं तो छरछर बोली थी। दुखिया ने कहा, यही तुमने गलती कर दी, तुम्हारे पास तो सब कुछ था, कोई कमी नहीं थी, फिर भी तुमने लालच किया। तुम्हारे घर पर जीमूतवाहन बाबा आए थे, लेकिन तुमने उन्हें अच्छा खाना नहीं परोसा, जबकि तुम्हारे पास सब कुछ था। मेरे पास कुछ भी नहीं था, इसलिए मैंने उसे खुर्दी का चावल और साग का डंठल दिया था। भगवान का अपमान ना करो, सभी कुछ रहते हुए भी तुमने उन्हें ऐसा खाना खिलाया। तुम्हें लालच नहीं करना चाहिए था, इसीलिए तुम्हारे साथ बुरा हुआ।
जितिया व्रत की पांचवी कथा। महाभारत के युद्ध में अश्वत्थामा अपने पिताजी की मृत्यु से बहुत ही दुखी थे और उन्होंने अपने पिता की मृत्यु का बदला लेना चाहते थे। सो इसी वजह से वे पांडवों के शिविर में घुस गए। शिविर में उस समय पाँच लोग सोच रहे, सो रहे थे। अश्वत्थामा ने सोचा कि ये पांडव सो रहे हैं और उन्होंने उन सभी को खत्म कर दिया। वे सभी द्रौपदी के पाँच पुत्र थे, जिसके बाद अर्जुन ने अश्वत्थामा को बंदी बना लिया और उनकी दिव्य मणि भी छीन ली, जिसके कारण अश्वत्थामा ने क्रोध में आकर अभिमन्यु की पत्नी के गर्भ में पल रहे शिशु को ब्रह्मास्त्र के ज़रिए मार डाला। जिसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने अपने सारे पुण्य कर्म उत्तरा की अजन्मी संतान को दे दिया और उस शिशु को पुनर्जीवित कर दिया। श्री कृष्ण जी की कृपा से उस पुत्र का नाम जीवित पुत्री का नाम दिया गया। तब से आज तक संतान की लंबी उम्र के लिए और उनकी मंगल कामना के लिए हर साल माताएँ जितिया व्रत को रखती हैं और परंपरा के साथ उसे पूजा करती हैं।